भारत माता की आन, बान और शान को कायम रखने के लिए अपनी जान न्यौछावर करने वाले परमवीर चक्र विजेता अमर शहीद कैप्टन मनोज पांडे की प्रतिमा को आर्मी बैंड की धुन के बीच मध्य कमान के चीफ जे एस चौधरी व सेना के जवानों ने सलामी दी तो रूढ़ा के बासिंदे ही नहीं बल्कि गांव का जर्रा जर्रा गौरवान्वित हो उठा। सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे के आगमन को लेकर सीतापुर के रूढ़ा गांव में चल रही युद्ध स्तर की तैयारियों का जायजा लेने मंगलवार को मध्य कमान के चीफ पहुंचे थे। सेना का हेलीकॉप्टर कमलापुर चीनी मिल ग्राउंड पर उतरा। यहां पहले से आर्मी के जवान मुस्तैद थे। फिर सेना की गाड़ी से मध्य कमान के चीफ रूढ़ा पहुंचे। आपको बता दें कि कारगिल जंग के महानायक परमवीर चक्र विजेता शहीद कैप्टन मनोज पांडे ने रूढ़ा गांव में जन्म लिया था। उनके जन्म स्थान पर सेना की ओर से स्मारक बनवाया गया है, जिसके ठीक मध्य में वीर सपूत की छः फीट की प्रतिमा लगवाई गई है, जिसके लोकार्पण की तैयारियां इन दिनों तेजी से चल रही हैं। लोकार्पण सेना प्रमुख द्वारा किया जाना प्रस्तावित है। तैयारियों का जायजा लेने पहुंचे मध्य कमान चीफ के साथ सेना के कई अफसर, एसडीएम सिधौली संतोष राय, सीओ सिधौली, थाना प्रभारी कमलापुर कृष्ण मोहन सिंह, लेखपाल अविनाश मिश्र आदि मौजूद थे।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye india.